हेलो बच्चों, welcome to our Genius Academy YouTube channel. CBSE की तरफ से आपके लिए एक बहुत ही खुशखबरी की बात निकल करके सामने आ रही है। एक बहुत ही अच्छी गुड न्यूज़ है कि उन्होंने ये जो नया सेशन आने वाला है 2021 से 2022, 2021 से 2022 के लिए उन्होंने अपना जो है नया सिलेबस अपडेट कर दिया है अपने ऑफिशियल वेबसाइट पर। तो आज हम लोग उसी के बारे में डिस्कशन करने जा रहे हैं कि जो नया सिलेबस आपका आया है आप उस सिलेबस को कैसे देख सकते हो और कैसे डाउनलोड कर सकते हो और अपनी स्टडी आप उसी नए सिलेबस के बेसिस पर स्टार्ट करेंगे। बिल्कुल CBSE ने आज 1 अप्रैल को अपना जो नया सिलेबस है नए सेशन के लिए उन्होंने अपडेट कर दिया है और सभी छात्रों को ये बता दिया है गया है कि अब जो सिलेबस हमने दे दिया है उस सिलेबस के अकॉर्डिंग आपको पूरे साल अपनी स्टडी करनी है। तो देखिए बुद्धिमानी इसी में है कि हम लोग उस सिलेबस को रख करके उसी सिलेबस के बेसिस पर अपनी स्टडी अभी से शुरू कर दें। अगर आप अप्रैल से ही अपनी स्टडी स्टार्ट कर देते हैं तो दिसंबर एंड तक जाते जाते या उससे भी पहले आपका पूरा करिकुलम जो है, पूरा सिलेबस जो है वो ख़त्म हो जाता है और आपकी बहुत अच्छे से तैयारी हो जाती है। और ये आपके एग्ज़ाम के लिए भी बहुत बेनिफिशियल रहता है और उससे आप अपने एग्ज़ाम की बहुत अच्छे से प्रिपरेशन कर सकते हैं और आपके पास काफ़ी ज़्यादा टाइम रहता है रिवीजन करने के लिए, तो आप रिवीजन भी बहुत अच्छे तरीके से कर सकते हैं। तो चलिए हम लोग बात करते हैं जितने बच्चे अभी क्लास 11th पास होकर के Class 12 में आ गए हैं या जितने बच्चे क्लास 8 से क्लास 9th में आ गए हैं, 9th वाले 10th में आ गए हैं, तो हम आपको बता देते हैं कि क्लास 9th से लेकर के Class 12 तक के पूरे सिलेबस 2021 से 22 के लिए जो अपकमिंग सेशन आने वाला है हमारा स्टार्ट हो गया है 1 अप्रैल आज से, उनके लिए पूरा सिलेबस अपडेट हो गया है ऑफिशियल वेबसाइट पर। तो चलिए चलते हैं ऑफिशियल वेबसाइट पर, अपन सर्च करते हैं। मैंने यहाँ पर गूगल क्रोम खोल रखा है जिसमें मैंने गूगल ओपन कर रखा है। तो यहाँ पर सबसे पहले हम टाइप करेंगे CBSE academic. हालांकि मैं डायरेक्ट आपको आ, लिंक बता सकता हूँ, लेकिन अगर आप ऐसे जाते हैं तो आपको ज़्यादा सहूलत रहेगी। CBSE academic हम यहाँ पर टाइप करते हैं। देखिए पहला हमारा आ, जो ऑप्शन आता है यहाँ पर, पहला ऑप्शन ये वाली देखिए, this is H T T P C B S E academic dot N I C dot in. इस पर अपन क्लिक करेंगे और ये उनकी ऑफिशियल वेबसाइट यहाँ पर ओपन हो जाएगी। इस वेबसाइट में आपको इधर उधर भटकना नहीं है, हम डायरेक्ट आपको बताते हैं कहाँ पे जाना है और कैसे अपने सिलेबस को आपको डाउनलोड करना है। इसके लिए आप यहाँ पर देखेंगे, देखिए ये लिखा हुआ है करिकुलम। इस करिकुलम पर यहाँ पर अपन क्लिक करेंगे ठीक है, ये थोड़ा सा इसको अपन कलर कर देते हैं। देखिए ये करिकुलम आपको नज़र आ रहा है, यहाँ पर हम इसको क्लिक करेंगे और जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करते हैं तो देखिए यहाँ पर दोनों चीज़ें हमको देखने को मिल जाती हैं। ये पुराना देखिए हमारा रिवाइज्ड करिकुलम है, यहाँ पर देखिए मैं आपको दिखाता हूँ, ये अपना रिवाइज्ड करिकुलम है 2020 और 2021 के लिए, जो अभी तक आप पढ़ते आ रहे थे और जिसका एग्जामिनेशन अभी आपने दिया है। तो ये पुराना सिलेबस है जिसको रिड्यूस करके बनाया गया था, काफ़ी सी काफ़ी सारी चीज़ें हटा दी गई थी उसमें से। तो ये हमारा रिड्यूस करिकुलम है, इसको आपको नहीं क्लिक करना है। हम यहाँ पर क्लिक करेंगे, देखो ये ऊपर में जो दिख रहा है ना करिकुलम 2021 2022, तो इस पर मैं क्लिक करता हूँ और चलिए आगे बढ़ते हैं अपन। यहाँ पर देखिए सबसे पहले मैं आपको दिखाता हूँ ये secondary curriculum nine to tenth, class ninth और क्लास टेंथ वालों के लिए ये वाला करिकुलम है। जितने बच्चे नाइन्थ और टेंथ में हैं अभी करेंटली जो नए सेशन के लिए अपीयर हो रहे हैं वो इस पर क्लिक करेंगे, और जो बच्चे इलेवेंथ और ट्वेल्थ में अपीयर हो रहे हैं वो इस पर क्लिक करेंगे, senior secondary curriculum eleventh and twelfth. ठीक है, तो मैं अभी आपको इलेवेंथ ट्वेल्थ का ओपन करके दिखाता हूँ, आप ऐसे ही नाइन्थ और टेंथ के लिए भी ओपन करके देख सकते हैं। मैं दोनों को बारी बारी से बताता हूँ। तो चलिए सबसे पहले जल्दी जल्दी बात करते हैं, पहले हम नाइन और टेंथ की बात करते हैं, उसके बाद इलेवंथ और ट्वेल्थ में आते हैं। जैसे आप इस करिकुलम पर क्लिक करेंगे यहाँ पर आपको बहुत सारे ऑप्शन देखने को मिलेंगे, जैसे इनिशियल पेज हो गया, और इसके साथ में आपको लैंग्वेज का ऑप्शन मिल जाता है ग्रुप एल का, इसी के साथ आपको मेन सब्जेक्ट का ऑप्शन मिल जाता है, इसी के साथ आपको अदर एकेडमिक इलेक्टिव्स के ऑप्शंस भी मिल जाते हैं। इसमें से हमारे अपन सिर्फ मेन सब्जेक्ट के बारे में भी बात करें तो हम यहाँ क्लिक करेंगे मेन सब्जेक्ट, जो थर्ड नंबर वाला हमारा ऑप्शन है, तो इस पर अपन क्लिक करते हैं मेन सब्जेक्ट पर, और जैसे इस पर हम क्लिक करते हैं देखिए यहाँ पर तीनों मेन सब्जेक्ट हमारे नज़र आने लग जाएंगे आपको। एक हमारा मैथमेटिक्स हो गया, एक हमारा साइंस हो गया और एक हमारा सोशल साइंस हो गया। इन पर जैसे ही आप क्लिक करोगे आपके सामने पीडीएफ के रूप में आपका सिलेबस जो है वो डाउनलोड हो जाएगा। डाउनलोड करके इसको आप रख लीजिए, मैं तो बोलता हूँ इसको प्रिंट निकाल के रख लीजिए, और जो जो चीज़ें हमारे सिलेबस में हैं उसके हिसाब से अपनी पढ़ाई अब आप स्टार्ट कर दीजिए अभी से ही। और ये सिर्फ अभी हम एक छोटा सा इंट्रोडक्टरी वीडियो बना रहे हैं कि आपको कैसे सिलेबस डाउनलोड करना है, कहाँ से सिलेबस मिलना है, कैसे रखना है और कैसे पढ़ाई करनी है। अब आपके अभी के सिलेबस में यानी 2021 और 2022 के सिलेबस में कितनी चीज़ें हटी हैं या कितनी चीज़ें ऐड कर दी गई हैं जो अभी लास्ट सेशन में नहीं थी, उस पर हम डिटेल एनालिसिस वाली वीडियो इसके बहुत ही जल्द, इसके बाद बहुत ही जल्द लेकर के आएंगे। उसमें हम आपको बताएंगे कि लास्ट ईयर कौन सी चीज़ें हट गई थी और इस साल कौन कौन सी चीज़ें जोड़ी गई हैं, तो उस पर हम बाद में बात करेंगे। तो चलिए, ये तो मैंने क्लास नाइन्थ और टेंथ के लिए बता दिया। अब अपन बात करते हैं आ, ये सीनियर सेकेंडरी करिकुलम इलेवेंथ और ट्वेल्थ की। तो इस पर मैं क्लिक करता हूँ और इसमें आपको आना है। देखिए तीन ऑप्शन यहाँ भी मिल रहे हैं, initial pages, languages, academic electives. तो आपको लास्ट वाला ये एकेडमिक इलेक्टिव्स पर क्लिक करना है और जैसे ही इस पर आप क्लिक करेंगे इसमें आपके सारे मेन सब्जेक्ट्स जो हैं वो आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे। जैसे हर स्ट्रीम के आपको देखने को मिल जाएंगे, जैसे कॉमर्स वालों के लिए अकाउंटेंसी और बाकी सारे सब्जेक्ट्स आपको मिलेंगे इधर उधर। साइंस ग्रुप के लिए देखिए बायोलॉजी यहाँ पे मिल जाएगा, केमिस्ट्री आपको यहाँ मिल जाएगा और मैथमेटिक्स आपको यहाँ मिल जाएगा और फिजिक्स आपको यहाँ मिल जाएगा। ऐसे ही कॉमर्स वालों का भी है, यहाँ पे आप आसानी से इसको खोज सकते हैं। तो हम अभी बात करने जा रहे हैं साइंस ग्रुप के बारे में। तो मैं अभी सिर्फ दिखाने के लिए आपको एक पेपर यहाँ पे डाउनलोड कर लेता हूँ, सपोज़ केमिस्ट्री का। चलिए केमिस्ट्री पर यहाँ पर अपन क्लिक करते हैं। जैसे ही क्लिक करेंगे आपका ये डाउनलोड हो जाएगा और इसको आप ओपन कर सकते हैं। ये आपका ओपन हो गया। इसमें क्लास 11th और Class 12 दोनों के लिए ही इसमें उनका विवरण है, तो आप बहुत ही अच्छे तरीके से इसको यहाँ से देख सकते हैं। तो देखिए ये केमिस्ट्री का मैंने ओपन किया है। इसमें सबसे पहले ये तो पंद्रह पेज का है, ऐसे फिजिक्स का आप देखोगे पच्चीस पेज का आपको मिलेगा। सबसे पहले वो उन्होंने क्लास 11th का दिया है, जैसा कि हर साल CBSE देती है। तो ये क्लास 11th chemistry का आपका नया सिलेबस है 2021-2022 के लिए। ये पहले ही यहाँ पे हम आपको शो कर दे रहे हैं, ठीक है। ये यहाँ पे देखिए 2021 और 2022, ठीक है। तो अभी ये लेटेस्ट करिकुलम उन्होंने जारी कर दिया है, लेटेस्ट सिलेबस। तो यहाँ पे देखिए, बाद में हम डिटेल एनालिसिस करेंगे कौन सी चीज़ें इस साल जोड़ी गई हैं, कौन सी चीज़ें हटी हैं। तो ये फिलहाल अभी सिर्फ मैं दिखाने के लिए वीडियो अपलोड कर रहा हूँ, इसको देख लीजिए, सारी चीज़ें एज it is हैं। ये क्लास 11th का है। फिर नीचे आप देखेंगे डिटेल, हर यूनिट में कौन कौन से टॉपिक हैं, हर चैप्टर में कौन कौन से टॉपिक हैं। इसी से हम आगे डिटेल एनालिसिस करने वाले हैं। तो इसको पढ़ के भी आप आराम से देख सकते हैं क्या क्या चीज़ें पढ़नी, और आपको सिलेबस के हिसाब से ही अपनी पढ़ाई करनी है। पढ़ाई करते जाइए, टॉपिक पढ़ते जाइए उस और सिलेबस में उसको मार्क आउट करते जाइए कि ये ये टॉपिक हमने प्रिपेयर कर लिया है, ठीक है। क्योंकि CBSE के जितने भी एग्ज़ाम होते हैं आगे चल के आप जो बोर्ड एग्ज़ाम लिखने वाले हैं वो सब इन्हीं टॉपिक के ऊपर बेस्ड आते हैं। तो सारे टॉपिक आपके अच्छे से प्रिपेयर होने चाहिए, मेरे कहने का मतलब ये है। तो ये आप यहाँ से इसको देख सकते हैं, बाद में इस पर बात करेंगे। सिंगल सिंगल वीडियोस लेकर के आएंगे, केमिस्ट्री की अलग, फिजिक्स की अलग, मैथमेटिक्स की अलग, नाइन्थ टेंथ के लिए अलग, इलेवन ट्वेल्थ के लिए अलग। तो चलिए यहाँ पर आप सारी चीज़ें देख सकते हैं अपने प्रैक्टिकल के संबंधित, प्रैक्टिकल एग्जाम से रिलेटेड सारी चीज़ें और इवेल्युएशन से रिलेटेड सारी चीज़ें। और यहाँ पर अब हम बात करते हैं, देखिए Class 12 के लिए ये सिलेबस यहाँ पर सामने नज़र आ रहा है आपको। ये भी हमारा सेशन 2021 और 2022 के लिए है। यहाँ पर देखिए लास्ट ईयर केमिस्ट्री की अगर मैं बात करूं, हालांकि मैं अभी सारे सब्जेक्ट्स की बात इस वीडियो में नहीं करूंगा, मैं डिटेल से आ, हर एक को कवर करूंगा। तो यहाँ पे देखिए ये केमिस्ट्री का है। शुरू के आप यहाँ पे देखिए तीन चार हमारे जो चैप्टर्स होते हैं, ये यूनिट्स होते हैं तीन चार, ये पांच यूनिट्स, जिसमें आपका सॉलिड स्टेट आ जाता है और सॉल्यूशन हो गया, इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री हो गई, केमिकल काइनेटिक्स हो गया, सरफेस केमिस्ट्री हो गई। इनको अपन बोलते हैं जनरली फिजिकल केमिस्ट्री। इसमें सरफेस केमिस्ट्री को आप छोड़ सकते हैं, ठीक है। ऊपर के जो चार आपको ये चैप्टर्स नज़र आ रहे हैं इनको अपन बोलते हैं फिजिकल केमिस्ट्री, जिन पे न्यूमेरिकल्स भी आते हैं, कैलकुलेशंस होते हैं, इसीलिए उनको फिजिकल केमिस्ट्री बोलते हैं। तो देखिए यहाँ पे आप इनको देख सकते हैं। और यहाँ पे बहुत अच्छी चीज़ है, उन्होंने मार्किंग भी दे दी है कि ये जो पांच चैप्टर हैं हमारे, पाँच चैप्टर, शुरू से लेके पाँच चैप्टर, यानी solid state, solution, electrochemistry, chemical kinetics और सरफेस केमिस्ट्री, ये मिला करके टोटल तेईस मार्क्स के आएंगे, तेईस मार्क्स के। और इसमें लगभग चारों चैप्टर जो हैं ऊपर के वो हमारे फिजिकल केमिस्ट्री, यानी भरपूर न्यूमेरिकल इसमें आपको लगाना होता है। तो ये बच्चों को थोड़ा सा कठिन लगता है न्यूमेरिकल के पॉइंट ऑफ व्यू से, लेकिन अगर आप हमारे चैनल पर देखेंगे इसके पुराने लेक्चर्स भी डले हैं, आपको वहाँ पर सारे न्यूमेरिकल्स इनके मिल जाएंगे, आप जाके आराम से उनको प्रिपेयर कर सकते हैं, बना सकते हैं। सरफेस केमिस्ट्री बिना न्यूमेरिकल वाला चैप्टर है, पूरा थ्योरी वाला चैप्टर है, तो सिर्फ थ्योरी थ्योरी पढ़ के भी आप इसमें बहुत अच्छा स्कोर कर सकते हैं। तो ये पूरे पांचों चैप्टर मिला के 23 मार्क्स के आते हैं। आगे चल के हम फिजिक्स के लिए भी सारी चीज़ें ऐसे डिटेल से कवर करेंगे, अभी सिर्फ हम इंट्रोडक्टरी पार्ट ले रहे हैं। नीचे देखिए आपको और यहाँ पर कुछ चीज़ें दिखा देते हैं, हमने केमिस्ट्री ओपन ही किया है तो लास्ट सेशन में जो ट्वेंटी ट्वेंटी, ट्वेंटी ट्वेंटी और 2021 का हमने सेशन अभी लास्ट टाइम कवर किया है, उसमें बहुत सारे चैप्टर्स यहाँ से हटा दिए गए थे। जैसे आपको बताएं तो एक हमारा ये चैप्टर हो गया general principle and process of isolation of elements, तो ये चैप्टर रिमूव कर दिया गया था लास्ट सेशन में, और अंदर से बहुत सारे टॉपिक काटे गए थे। इवन यहाँ आप आगे देखेंगे ये पॉलीमर भी रिमूव कर दिया गया था, केमिस्ट्री इन एवरीडे लाइफ भी पूरी तरह से रिमूव कर दिया गया था। ये तीन चैप्टर तो ऑलमोस्ट पूरे पूरे हटा दिए गए थे, लेकिन इस साल देखिए 2021 और 2022 के लिए फिर से ये पूरे चैप्टर डाल दिए गए हैं। यानी जो इससे पहले होता था, ये जो पेंडेमिक सिचुएशन शुरू हुआ ना कोविड नाइन्टीन का, 2019 के टाइम से या उससे भी पहले जो पूरा सिलेबस होता था, इस साल CBSE ने वो पूरा सिलेबस फिर से वापस डाल दिया है और एक भी चीज़ अंदर से नहीं कटी है। इवन जो जो टॉपिक अंदर से रिड्यूस हुए थे चैप्टर के, वो सारी चीज़ें भी यहाँ पे इंक्लूड कर दी गई हैं। नीचे जब हम स्क्रॉल करके इसको देखेंगे तो हमको सारी चीज़ें समझ में आएंगी। मैं इस पर ज़्यादा अभी बात नहीं करना चाहता क्योंकि वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा। मैं सिर्फ ये बताने के लिए वीडियो को बना रहा हूँ ताकि आप अपने सिलेबस को डाउनलोड करके प्रिंट करके रख सकें और डिटेल एनालिसिस हम वन बाय वन करेंगे बाद में, तो उसमें हम फिर डिस्कशन करते हैं कि कौन-कौन से चैप्टर से कौन-कौन सी चीज़ें कटी थी और कौन सी चीज़ें अभी ऐड कर दी गई हैं इस सेशन के लिए। तो मुझे उम्मीद है कि ये सारी चीज़ें आपको समझ में आ गई होंगी। तो ये केमिस्ट्री का सिर्फ मैंने एक एग्जांपल लेकर के इसको ओपन करके मैंने आपको बताया है। इसी तरह से आप बाकी के सारे सब्जेक्ट्स, जो भी आपके सब्जेक्ट्स हैं, मेन सब्जेक्ट्स हैं या आपके लैंग्वेज के सब्जेक्ट हैं, इंग्लिश है, हिंदी है, या आपके अदर सब्जेक्ट्स हैं जो आपके स्कूल में लगते हैं जैसे फिजिकल एजुकेशन वगैरह हो गया, तो उन सबको आप डाउनलोड करके प्रिंट करके रखिए। हाँ बच्चों याद रखिएगा, बाद में फिर ये चीज़ें गुम हो जाती हैं, बहुत प्रॉब्लम होता है। इवन जो भी टीचर आपको पढ़ाते हैं उन टीचर से आप चाहे कोचिंग कर रहे हो चाहे स्कूल में पढ़ रहे हो, बिल्कुल जो भी आपके सिलेबस में है सिलेबस वाइज आप उसको पढ़ते जाइए, टॉपिक वाइज, और सिलेबस में उसको मार्क आउट करते जाइए ताकि जितनी चीज़ें आपके एग्जाम में पूछी जानी है वो सारी चीज़ें टाइम से आपकी कवर हो सकें। तो यहाँ पर मैंने सारी चीज़ें अच्छे से एक्सप्लेन कर दी हैं, तो इनको आप लोग बिल्कुल डाउनलोड करके रखिए, प्रिंट करके रखिए।
और इसी के साथ फिर अपन नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं जिस पर हम डिटेल एनालिसिस करेंगे एक एक सब्जेक्ट का, जैसे फिजिक्स का हो गया, मैथमेटिक्स का हो गया, केमिस्ट्री का हो गया कि लास्ट टाइम क्या रिड्यूस था, अभी क्या ऐड कर दिया गया है। तब तक के लिए इस वीडियो में आ, हम इसको यहीं पे कंक्लूड करते हैं और आपका बहुत बहुत धन्यवाद अभी तक बने रहने के लिए। और अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करके रखो और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करो ताकि सभी लोगों तक ये इन्फॉर्मेटिव वीडियो पहुंच सके। और हमारे इस चैनल पर भी हम कोशिश करेंगे इस सेशन में सारे सब्जेक्ट्स अपलोड करें, इवन मैथमेटिक्स भी अपलोड करेंगे, केमिस्ट्री और फिजिक्स भी अपलोड करेंगे। तो बने रहिए चैनल के साथ, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करिए। मिलते हैं अपन किसी नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.